नमस्कार दोस्तों, जेके सक्सेस पॉइंट के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में हम NCL नॉर्थन कोलफील्ड लिमिटेड के लिए जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर आए हैं। ये जीके के क्वेश्चंस का नाइन्थ पार्ट है। इससे पहले हम आठ पार्ट हैं इसके डिस्कस कर चुके हैं, उसमें भी जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखे हैं तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाकर आप उन वीडियो को देख सकते हैं। और ये जो आज का वीडियो है इसकी पीडीएफ है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर आप टेलीग्राम पर जाकर हमारे चैनल का नाम सर्च कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें और ये जो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर लें। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का हमारा इसमें पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से लगती है? तो उत्तर प्रदेश राज्य है उसकी सीमा है वो कितने राज्यों से लगती है? तो वो लगती है कुल आठ राज्यों से। आठ राज्यों से उत्तर प्रदेश की सीमा है वो लगती है। और आठ राज्य कौन कौन से हैं उनमें वो है उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार और एक केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली। उससे भी उत्तर प्रदेश की सीमा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन लगती है।
इसमें हमारा हरित क्रांति का पिता किसे कहा जाता है? तो हरित क्रांति है उसका पिता किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है नॉर्मन बोरलॉग को। नॉर्मन बोरलॉग को हरित क्रांति का पिता या जनक कहा जाता है। और डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन है, इन्हें भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। और ये जो वर्गीस कुरियन है इनको भारत में श्वेत क्रांति का पिता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से मध्य प्रदेश का कौन सा शहर शिप्रा नदी के तट पर बसा हुआ है? तो मध्य प्रदेश का कौन सा शहर है वो शिप्रा नदी के तट पर बसा हुआ है? तो वो बसा हुआ है उज्जैन शहर। उज्जैन शहर है वो शिप्रा नदी के तट पर बसा हुआ है और उज्जैन शहर में प्रत्येक बारह वर्ष बाद कुंभ मेले का आयोजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इसमें, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है वो कौन सा है? तो वो है N H forty four. N H forty four है ये भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। पहले इसको एन एच सेवन के नाम से भी जानते थे और यह जम्मू कश्मीर के श्रीनगर से होता हुआ तमिलनाडु के कन्याकुमारी तक जाता है और इसकी कुल लंबाई है वो है तीन हज़ार सात सौ पैंतालीस किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी किसे कहा जाता है? तो मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी है वो किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है सिंगरौली को। सिंगरौली को मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर कोयले वगैरह का उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की स्थलीय सीमा कितने देशों से लगती है? तो भारत की स्थलीय सीमा है वो कितने देशों के साथ लगती है? तो वो लगती है कुल सात देशों के साथ। सात देशों के साथ भारत की स्थलीय सीमा लगती है। और ये स्थलीय सीमा से कुल भारत के बानवे जिले और सत्रह राज्य इस सीमा से लगते हैं। और इस सीमा से कौन कौन से देश लगते हैं? तो वो लगते हैं पाकिस्तान, बांग्लादेश, चाइना, नेपाल, म्यांमार, भूटान और अफगानिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें, वेद समाज की स्थापना किसने की? वेद समाज है उसकी स्थापना है वो किसने की थी? तो वो की थी केशव चंद्र सेन ने। केशव चंद्र सेन ने अठारह में, कब? अठारह में मद्रास में, कहाँ पर की थी? मद्रास में वेद समाज की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इसमें, तेहरा ताली नृत्य किस प्रदेश का प्रमुख लोक नृत्य है? तो तेहरा ताली नृत्य है वो कौन से प्रदेश का प्रमुख लोक नृत्य है? तो वो है राजस्थान का। राजस्थान का ये प्रमुख लोक नृत्य है। ये लोक नृत्य है ये महिलाएं खासकर करती हैं और इसमें जो महिलाएं हैं वो तेरह जगह मंजीरे बांध कर ये नृत्य करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, भारतीय मानक समय किस अक्षांश पर निश्चित है? तो भारतीय मानक समय है वो किस अक्षांश पर निश्चित है? तो वो निश्चित है साढ़े बयासी डिग्री अक्षांश पर निश्चित है। और यह निश्चित जो समय रेखा है उससे साढ़े पाँच घंटा आगे है। नेक्स्ट है हमारा, डाइट किस देश की संसद का नाम है? डाइट है वो कौन से देश की संसद का नाम है? तो वो है जापान की संसद का नाम है। जापान की संसद को डाइट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है हमारा, मध्य प्रदेश का कौन सा जिला मैंगनीज अयस्क के लिए प्रसिद्ध है? तो मध्य प्रदेश का कौन सा जिला है वो मैंगनीज के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो वो है बालाघाट। बालाघाट है वहाँ पर मैंगनीज का सर्वाधिक उत्पादन होता है। नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत के लिए व्यक्तिगत रूप से पहले ओलंपिक पदक किसने जीता? तो भारत जब स्वतंत्र हुआ था उसके बाद भारत के लिए व्यक्तिगत रूप से ओलंपिक पदक है वो किसने जीता था? तो वो जीता था के डी जाधव ने। के डी जाधव ने उन्नीस सौ बावन के जो समर ओलंपिक हुए थे उसमें रेसलिंग में ओलंपिक पदक जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इसमें, राष्ट्रीय कबीर सम्मान किस प्रदेश की सरकार द्वारा दिया जाता है? तो राष्ट्रीय कबीर सम्मान वो दिया जाता है वो मध्य प्रदेश की सरकार द्वारा दिया जाता है। और ये कब दिया जाता है, ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? ये साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान हेतु यह पुरस्कार दिया जाता है।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है? ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें ये बताना है कि इनमें कौन सी भाषा है जो संविधान की जो आठवीं अनुसूची है उसमें शामिल नहीं है। तो ये जो फारसी भाषा है ये संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोल इंडिया लिमिटेड CIL का मुख्यालय है। तो कोल इंडिया लिमिटेड है उसका मुख्यालय है वो कहाँ पर स्थित है, यह हमें बताना है। तो कोल इंडिया का मुख्यालय है वो है कोलकाता में स्थित है। और कोल इंडिया है इसका जो सीईओ है वो कौन है? अनिल कुमार झा है, वो इसके कोल इंडिया के सीईओ हैं। और इसकी स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? वो उन्नीस सौ पिचहत्तर में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इसमें, स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे वो कौन थे? वो थे जे बी कृपलानी, जीवंत राम भगवान दास कृपलानी। ये प्रमुख दार्शनिक और गांधीवादी व्यक्ति थे और ये जब भारत स्वतंत्र हुआ था उस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो वेदों की ओर लौटो का नारा था वो किसने दिया था, ये हमें बताना है। तो ये नारा दिया था स्वामी दयानंद सरस्वती ने। स्वामी दयानंद सरस्वती ने वेदों की ओर लौटो के नारा दिया था और उन्होंने अठारह सौ पिचहत्तर में, कब? अठारह सौ पिचहत्तर में आर्य समाज की स्थापना की थी। और उनकी एक प्रमुख पुस्तक है वो कौन सी है? वो है सत्यार्थ प्रकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मुद्रा विज्ञान संस्थान स्थित है। तो भारतीय मुद्रा विज्ञान संस्थान है वो कहाँ पर स्थित है? तो वो स्थित है भोपाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इसमें, नीति आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो नीति आयोग था उसकी स्थापना थी वो कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी 1 जनवरी 2015 को। 1 जनवरी 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने योजना आयोग की जगह नीति आयोग की स्थापना की थी। और नीति आयोग में नीति की जो फुल फॉर्म है वो क्या है? National institute of transformation. और नीति आयोग का जो सीईओ है वर्तमान में वो कौन है? वो है अमिताभ कांत। और इसके जो उपाध्यक्ष हैं वो है राजीव कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्यूमिनियम उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो एल्यूमिनियम के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो वो है आठवां स्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इडुक्की परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो इडुक्की परियोजना है वो कौन सी नदी पर स्थित है? तो वो स्थित है पेरियार नदी पर। पेरियार नदी पर है वो इडुक्की परियोजना स्थित है। और यह जो पेरियार नदी है ये कहाँ पर स्थित है? ये है केरल राज्य में है। और ये जो इडुक्की परियोजना है ये जल विद्युत शक्ति के लिए ही लगाई गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व स्वास्थ्य दिवस है वो किस दिन मनाया जाता है? वो मनाया जाता है सात अप्रैल को। प्रतिवर्ष सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। और इस बार जो स्वास्थ्य दिवस है वो कोरोना पीड़ितों या फिर यहाँ पर जो नर्सों का और ये जो मेड्स का जो योगदान है उसी को समर्पित विश्व स्वास्थ्य दिवस था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से खरीफ की फसल नहीं है। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें ये बताना है कि खरीफ की फसल है वो कौन सी नहीं है। तो ये जो मक्का है वो खरीफ की फसल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राज्य म्यांमार के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? तो कौन सा राज्य है जो म्यांमार के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें से हमें बताना है। तो पश्चिम बंगाल है, ये म्यांमार के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है। पश्चिम बंगाल है वो नेपाल, बांग्लादेश और भूटान, इन तीन देशों के साथ अपनी सीमा साझा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें, मेघदूतम किसकी रचना है? तो मेघदूतम थी वो किसकी रचना थी? वो थी कालिदास की प्रमुख रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? तो सरदार सरोवर परियोजना है वो कौन सी नदी पर बनाई गई है? तो वो बनाई गई है नर्मदा नदी पर। नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर परियोजना है वो बनाई गई थी। भारत का है जो सरदार सरोवर बांध है वो भारत का दूसरा सबसे बड़ा बांध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पूर्वी समुद्री तट किस नाम से जाना जाता है? तो भारत का पूर्वी समुद्री तट है वो किस नाम से जाना जाता है? तो वो जाना जाता है कोरोमंडल तट। कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न चार वेदों में से किस एक में जादुई माया और वशीकरण का उल्लेख है? तो कौन सा वेद है जिसमें जादुई माया और वशीकरण आदि का उल्लेख है? तो वो उल्लेख है अथर्ववेद में। अथर्ववेद में ही जादू टोने और वशीकरण जैसे उल्लेख कार्यों का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट है, रासलीला किस राज्य का लोक नृत्य है? तो रासलीला है वो कौन से राज्य का लोक नृत्य है? तो वो है उत्तर प्रदेश का। उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोक नृत्य है रासलीला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? तो अकबर का मकबरा है वो कहाँ पर स्थित है? वो स्थित है सिकंदरा में। और ये जो सिकंदरा है ये कहाँ पर स्थित है? ये उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में स्थित है। तो डियर फ्रेंड्स, ये थे जीके के मोस्ट इंपोर्टेंट थर्टी क्वेश्चंस। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।